इस वीडियो में हम लोग pimple के मुहासों के बारे में कुछ जो मूलभूत तथ्य हैं उनके बारे में बात करेंगे। पिंपल्स को लेकर के बहुत सारी भ्रांतियां हैं और चूँकि ये बहुत ही सामान्य प्रॉब्लम है तो लगभग सभी लोगों को इसके बारे में जानकारी होनी भी चाहिए। तो पिंपल्स को लेकर के काफ़ी लोगों का ये क्वेश्चन होता है हम लोग के ओपीडी में कि मेरी उम्र 35 साल है और मुझे पिंपल्स हो गए। हमने तो सुना था कि पिंपल्स जो होता है टीनेज में होता है, एडोलेसेंस में होता है, कि बच्चों में होता है। मैं तो 35 साल की हो गई, मेरे दो बच्चे भी हैं और वो बच्चे बड़े भी हैं, फिर भी मुझे पिंपल्स हो रहे हैं। तो यहाँ पर ये समझने वाली बात है कि पिंपल्स जो है प्राइमरली टीनेज और एडोलेसेंस की प्रॉब्लम है कि 12, 13, 15 की उम्र से लेकर 25 से 30 की उम्र में ये सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। अब ऐसे बात करें परसेंटेज वाइज तो कुछ रिसर्च में 80 टू 90% केसेस में पिंपल्स इस एज ग्रुप में देखने को मिला है, लेकिन 10 टू 15% केसेस में पिंपल्स लेट एज में देखने को मिल सकता है। लेट एज का मतलब 35, 40 और कभी-कभी उसके बाद भी, जिसको एडल्ट ऑनसेट एक्ने बोला जाता है या फिर लेट ऑनसेट एक्ने भी बोला जाता है। तो वो जो एक्ने होते हैं उनमें काफ़ी केसेस में हार्मोनल डिस्टर्बेंस फ्रैंकली मिल जाता है, प्रॉपर मतलब कि हार्मोनल डिस्टर्बेंस काफ़ी केसेस में देखने को मिल जाता है, विशेष करके फीमेल्स में। तो एक्ने कोई ऐसा फिक्स नहीं है कि किसी पर्टिकुलर एज ग्रुप की बीमारी है। निश्चित तौर पे कम एज के लोगों में ज़्यादा देखने को मिलती है, लेकिन ठीक-ठाक मरीजों में लेट ऑनसेट भी देखने को मिलता है। और कुछ पेशेंट्स तो ऐसे भी होते हैं कि जिनका एडोलेसेंस वाले फेज में शुरू हुआ और ऑन एंड ऑफ उनका पिंपल्स चले जा रहा है 30 की उम्र में, 35 की उम्र में, 40 की उम्र में। अधिकांश लोगों का ऐसा इंटरप्रिटेशन होता है कि पिंपल्स जो है वो सेल्फ लिमिटिंग बीमारी होती है, मतलब कि अपन 12-15 की उम्र में आया pimple और वो pimple जो है खुद ही ठीक हो जाएगा बिना किसी दवाई के। और दवाइयाँ जो होती हैं, कुछ लोग ये भी निष्कर्ष निकाल लेते हैं कि दवाइयाँ साइड इफेक्ट के साथ होती हैं, तो पिंपल्स के लिए किसी तरह का कोई इलाज की आवश्यकता नहीं होती है। तो रिसेंटली एक फीमेल पेशेंट बच्ची थी जिसकी उम्र 15, 16 या 17 साल रही होगी, तो उसके चेहरे पे कम से कम 100 मोटे मोटे, पूरा मोटे मोटे पिंपल्स थे, पस भरे हुए, पपड़ी भी बैठ गई थी, मतलब काफ़ी ख़राब केस था। और घर के लोग यही मान रहे थे कि ये तो खुद ही ठीक हो जाएगा, कोई दवाई की ज़रूरत नहीं है। और वो बच्ची जो है कोई यूट्यूब या इंस्टाग्राम पर केमिकल पील उसने देखा था कि केमिकल पील से थोड़ा फेस की क्लीनिंग हो जाती है तो पिंपल्स थोड़ा सा जल्दी ठीक होते हैं। तो वो इसी पर्पज़ से केवल आई थी। उसने आते ही बोला कि मुझे कोई इलाज नहीं चाहिए, क्योंकि घर वालों ने साफ-साफ मना किया है कि इसके लिए कोई इलाज की ज़रूरत नहीं है, और बस आप मेरी थोड़ी फेस की क्लीनिंग कर दीजिए जिससे मेरे पोर्स ओपन हो जाएं और मेरे पिंपल्स जल्दी कवर कर जाएगी। तो हालांकि मैंने उसको काफ़ी काउंसिल किया, लेकिन वो तो अभी छोटी बच्ची है, उसका कितना ही क्षमता होगी, लेकिन पूरा घर वालों ने उसका फेस ख़राब कर दिया था। और सारा प्रॉब्लम तो बच्ची बाद में सफ़र करेगी, क्योंकि पिंपल्स की वजह से गड्ढे होते हैं और गड्ढे जो होते हैं पिंपल्स की वजह से वो बहुत मुश्किल से और कई तरीकों से, कई प्रकार के surgical option, laser, derma roller, micro needling, subcision, तमाम तरीके से उसे करके करेक्ट करना पड़ता है। मतलब एक डिफ़िकल्ट टेडियस टास्क है। तो पिंपल्स को आप हल्का फुल्का दो चार दाने हैं, पांच दाने हैं जिनमें दर्द नहीं है, कमेडोनल एक्ने हैं, तो उन्हें आप वेट कर सकते हैं, इंतज़ार कर सकते हैं। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि कब आपको डॉक्टर की हेल्प लेनी है। कोई मोटे दाने हैं, पस वाले दाने हैं, ढेर सारे दाने हैं, स्कार्स बन रहे हैं, गड्ढे बनना शुरू हो गए हैं, दाग धब्बे बनना शुरू हो गए हैं, तो उस कंडीशन में आप नेचुरली उसको नहीं इग्नोर करके छोड़ सकते हैं। तो ये बिल्कुल ही गलत अप्रोच है। दूसरा जो क्वेरी जो होता है बहुत कॉमनली देखने को मिलता है कि पिंपल्स में डाइट का क्या रोल है और फला डाइट खाया तो मुझे पिंपल्स बढ़ गए, फला डाइट खाया तो पिंपल्स कम हो गए। तो डाइट के जो पार्ट है उसको लेकर के बहुत ही कंट्रोवर्शियल रोल है। प्राइमरली जो है pimple एक हार्मोनल पैथोलॉजी और एज रिलेटेड पैथोलॉजी के तौर पे देखी जाती है, लेकिन डाइट जो है वो अभी भी कंट्रोवर्सी उसमें है। लेकिन कुछ डाइट अर्ली इंडिकेशन है, ऐसे रिसर्च में कुछ संकेत हैं कि कुछ डाइट से pimple बढ़ सकते हैं, जैसे कि विशेष करके डेयरी प्रोडक्ट वाले डाइट, जितने भी हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाले डाइट हैं, शुगर चीनी वाले डाइट जो हैं, chocolate, cold drink, whey protein, जैसे अभी ट्रेंड हुआ है बॉडी बिल्डिंग का, तो बच्चे भी जो 18-20 साल के बच्चे हैं वो भी एक्सरसाइज और वे प्रोटीन कंज्यूम करना शुरू कर दे रहे हैं। तो ये सब चीज़ें जो हैं देखी गई हैं कि पिंपल्स कुछ लोगों में ट्रिगर करती हैं, विशेष करके जो ऑयली फूड हैं, फास्ट फूड, जंक फूड हैं, जो high fat high glycemic index वाले जो फूड हैं वो कुछ लोगों में देखा गया है कि पिंपल्स को ट्रिगर कर देते हैं। दूसरी चीज़, ये जितने भी फूड जो हमने बात किया, जो भी हाई फैट और हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स फूड है, तो वो आपके जनरल हेल्थ के लिए अच्छी डाइट नहीं है, ख़राब डाइट नहीं है, ख़राब डाइट के तौर पर देखी जाती हैं। तो उन डाइट को आपको एक अच्छे हेल्थ के लिए भी उन डाइट को अवॉइड करना है। और प्लस कुछ संकेत तो है ही कि जिनसे इनसे पिंपल्स ट्रिगर होता है। इसी तरह कुछ लोग एग और नॉनवेज फूड को भी एट्रीब्यूट करते हैं, तो ये सब हो सकता है, पॉसिबल रीजन में आ सकता है। तो इन डाइट को आप अवॉइड करें। तो ऐसे कंडीशन में आप कौन से डाइट को लें तो जो आपके जनरल हेल्थ और पिंपल्स दोनों के लिए ठीक रहेगा। तो जो फ्रूट्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स हैं, और जो रेगुलर होम खाना जो आपका है, घरेलू भोजन है, सिंपल जो फूड है, वो सब आपकी हेल्थ के लिए और आपके पिंपल्स के लिए, दोनों के लिए बेनिफिशियल साबित हो सकती है। जैसे कि आप ज़्यादा से ज़्यादा जूस पर डिपेंड करें, हरी पत्तेदार सब्जियां लें, ग्रीन वेजिटेबल्स लें, सैलड्स लें, आप दाल रोटी ये सब जो रेगुलर फूड है, मटर चना सोयाबीन, ये सब आप ज़्यादा से ज़्यादा कंज्यूम करें।
इसी तरह से कुछ लोगों का ये भी रहता है कि पानी का क्या रोल है, तो पानी आपके बॉडी का एक इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट होता है। तो पुअर यदि हाइड्रो हाइड्रेशन हो, यदि आपके शरीर में पानी की कमी हो, तो आपका फिर से जो जनरल हेल्थ है वो डिस्टर्ब होने का चांस होता है, तो वो आपके पिंपल्स वाले प्रॉब्लम को भी निगेटिवली अफेक्ट कर सकता है। हालांकि बहुत डायरेक्ट कोरिलेशन नहीं देखने को मिला है स्टडीज़ में, लेकिन निश्चित तौर पे पानी जो है एक इम्पॉर्टेंट है, मतलब एक तरह से आपके बॉडी के टॉक्सिक मटेरियल्स को वो पानी जो है यूरिन के रास्ते एक्सक्रीट करा देता है। तो और स्किन पे क्या डायरेक्ट इम्पैक्ट है, तो स्किन पे इसका हाइड्रेशन, डल जो फेस होता है, हाइड्रेशन वाला पार्ट है, जो एक तरह से कहें गंदगी है, उसको भी साफ करने में मदद करता है। तो पानी आप एडिक्वेट इंटेक डेली बेसिस पे लेते रहें। तो ये डाइट में ये पानी इनका महत्वपूर्ण भूमिका इनडायरेक्टली बोल सकते हैं, डायरेक्टली तो रिलेशनशिप नहीं है बहुत ज़्यादा, लेकिन इनडायरेक्टली आप बोल सकते हैं कि इनका इम्पैक्ट होता है। इसी तरह से कुछ लोग ऐसा सोचते हैं कि बार बार यदि चेहरे को धोया जाए तो जो चेहरे की गंदगी है, डर्ट है, सीबम है, वो निकल जाएगा। तो ये भी गलत ही तथ्य है। आपको चेहरे को दो से तीन बार धोना है, वो भी आपको अपनी स्किन टाइप के हिसाब से धोने वाली सामग्री यूज करनी है। जैसे ज़्यादा ऑयली ग्रीजी फेस है तो उसमें आप glycolic acid, salicylic acid face wash use कर सकते हैं। यदि आपकी ड्राई फेस है तो आप सिंपल क्लिंजर्स यूज़ कर सकते हैं, cetyl alcohol base simple cleanser use कर सकते हैं। लेकिन बार बार स्किन धोने से आपकी स्किन ड्राई होगी, स्किन इरिटेट हो सकती है। पिंपल्स वाली जो क्रीम है वो आपकी स्किन को इरिटेट कर सकती है, स्किन पे खुजली हो सकती है, रैशेज आ सकते हैं और आपका pimple और ख़राब हो सकता है। तो इसे बार बार नहीं धोना है, एक से दो बार या तीन बार। ज़्यादा ग्रीजी फेस है तो तीन बार या अधिकतम चार बार आप इसको धो सकते हैं। तो फेस वॉश में आपको अपनी स्किन के हिसाब से ही चूज करना है। इसी तरह से कॉस्मेटिक्स को लेकर के भी काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन रहता है। तो पिंपल्स के मरीजों को जनरली कॉस्मेटिक अवॉइड करने का इंडिकेट किया जाता है डॉक्टर्स के द्वारा। विशेष करके जो ऑयल बेस्ड कॉस्मेटिक्स हैं, जो हेवी कॉस्मेटिक्स हैं, जैसे जो थिक फाउंडेशन क्रीम्स होती हैं, जो एग्रेसिव कॉस्मेटिक प्रोसीजर्स हैं जैसे फेशियल, फेस मसाज, गांव में जैसे पाउडर इस्तेमाल करने की टेंडेंसी होती है लोगों को, तो ये सब चीज़ें पिंपल्स को ख़राब करने की क्षमता रखते हैं। जितने भी ऑयल बेस्ड कॉस्मेटिक्स होते हैं उनमें ये देखा गया कि ऑयल ग्लैंड्स जो होते हैं उनके जो पोर्स होते हैं उनको ब्लॉक करने की वजह से, जैसे ऑयल ऑलरेडी ज़्यादा बन रहा है तो आपने हेवी कॉस्मेटिक यूज़ किया तो वो पोर्स को और ज़्यादा क्लॉग कर देते हैं, जिससे कि आपके पिंपल्स और ज़्यादा ट्रिगर हो जाते हैं। जो फेशियल होता है, जो डीप मसाज होता है, वो आपके तेल वाली ग्लैंड्स को और ज़्यादा इरिटेट कर देता है, तो उस वजह से पिंपल्स के ब्रेकआउट्स देखने को मिलते हैं।
काफ़ी लोगों को ऐसा भी लगता है कि जैसे पिंपल्स का दाना आया, यदि उसको जल्दी से हमने फोड़ दिया तो पिंपल्स जो है हमारा जल्दी हील हो जाएगा। तो ये भी गलत मैसेज है सोसाइटी में। पिंपल्स के दाने को आपने फोड़ा तो हमारी जो इंडियन स्किन होती है उस वो स्किन पिगमेंट बनाने की टेंडेंसी रखती है, डार्क स्पॉट। तो जो फोड़ने वाले डार्क स्पॉट होते हैं वो देखा गया है कि वो काफ़ी लंबे समय तक आपके स्किन में डार्क स्पॉट, काला धब्बा पैदा कर सकते हैं। जो नॉर्मली pimple हील होता है नॉर्मल मेडिसिन से या नॉर्मल नेचुरल कोर्स से, तो उसमें देखा गया है कि डार्क स्पॉट पड़ने की टेंडेंसी कम होती है, लेकिन जब आपने फोड़ दिया तो डार्क स्पॉट पड़ेगा। दूसरी चीज़, जब आपने हाथ लगाया तो गड्ढे बनने की, ऊंड जो घाव है वो गहरा होने के चांसेस होते हैं और कभी-कभी स्कारिंग, जो स्कारिंग मतलब कि गड्ढे बनने की भी टेंडेंसी देखने को मिलती है। इसी तरह से कुछ लोग पिंपल्स को सिंपल इन्फेक्शियस प्रॉब्लम समझ करके मार्केट से कोई भी एंटीबायोटिक लेकर के खाना शुरू कर देते हैं और फिर ये आकर ओपीडी में ये कहते हैं कि हमने फला एंटीबायोटिक लिया था, फला एंटीबायोटिक क्रीम लगाया था तो उससे मेरा pimple थोड़ा बहुत ठीक हुआ लेकिन पूरा नहीं ठीक हुआ। तो इसमें ये समझने वाली बात है कि पिंपल्स जो होता है वो जो इन्फेक्शन वाला पार्ट है, प्रोपियानोबैक्टीरियम एक्नीस के द्वारा जो इन्फेक्शन होता है वो एक तरह से प्राइमरी प्रोसेस नहीं होता है। प्राइमरी जो थिंग होती है पैथोफिजियोलॉजी में, जो ऑयल ग्लैंड है, जो तेल वाली ग्रंथियां, उनका साइज बढ़ जाना है, उनके डक्ट का एपिथेलाइजेशन हो जाना है, हाइपरकेराटोसिस हो जाना है, तो तेल का सिक्रीशन का जो मैकेनिज्म है वो ब्लॉक हो जाना है और उसके ऊपर सुपर इम्पोज्ड बैक्टीरिया का इन्फेक्शन है। तो एक मायने में ये कहा जाए तो सेकेंडरी प्रोसेस आप बोल सकते हैं बैक्टीरियल इन्फेक्शन, लेकिन प्राइमरली जो है वो बैक्टीरिया का प्राइमरली रोल उतना नहीं है। तो जिसकी वजह से आप एंटीबायोटिक यूज़ करते हैं तो कई बार पूरा आपको हेल्प नहीं मिलता है। तो जो सीबेसियस ग्लैंड्स, तेल वाली ग्रंथियां हैं या डक्ट है, उनको जो सही करने वाली दवाइयां होती हैं वो इसको रूट को ठीक करने में मदद करती हैं। तो इसीलिए रेटिनॉइड्स जो ग्रुप की दवाइयां हैं लगाने वाली या खाने वाली, जैसे आइसोट्रेटिनोइन खाने वाली गोली में और लगाने वाली में ट्रेटिनोइन या एडापलिन सबसे ज़्यादा डॉक्टर्स के द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली दवाइयां हैं, क्योंकि वो रूट कॉज को पूरी तरह से ठीक करती हैं। जो ऑयल ग्लैंड्स, तेल वाली ग्रंथियां हैं, प्लस जो डक्ट में खराबी आ गई है, सीधे समझें कि जो तेल बाहर चमड़ी पर निकल रही है तो जो नाली है उसका जो ब्लॉकेज है उसको क्लियर करने में सबसे बेस्ट दवाई के तौर पर देखी जाती हैं और ये रूट को ठीक करती हैं। और एंटीबायोटिक आप गलत तरीके से यूज़ करेंगे तो उसकी वजह से एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस होने का चांस होता है। इसी तरह से कुछ लोगों के मन में ये रहता है कि डर्ट, पॉल्यूशन, गंदगी, इन सब का क्या रोल है pimple में। तो डेफिनेटली यदि आप बहुत ज़्यादा डर्ट वाले सिचुएशन में रहते हैं, ज़्यादा धूल मिट्टी, पॉल्यूशन, इस तरह के इन्वायरमेंट में रहते हैं तो थोड़ा सा डेफिनेटली pimple बढ़ने के चांसेस होते हैं। तो ऐसे कंडीशन में आप कोशिश करें कि उन जगहों को अवॉइड करें और ऐसे जगहों से आने के बाद आप अपने फेस को, जो मैंने फेस वॉश के बारे में भी डिस्कस किया, उनसे आप क्लीन कर लें तो उससे आपकी प्रॉब्लम, मतलब जो गंदगी वाली प्रॉब्लम है वो साफ़ हो जाएगी। उसके लिए कोई बहुत एग्रेसिव मेजर लेने की ज़रूरत नहीं है। तो ये सब कुछ मूलभूत भ्रांतियाँ थीं जो कि सभी लोगों को इसके बारे में पता रहना चाहिए, जानकारी रहनी चाहिए, जिससे कि आप गलतफहमी में न पड़ करके सही समय पे इसका ट्रीटमेंट लेकर के आप इस प्रॉब्लम से आसानी से मुक्ति पा सकते हैं। Thank you.